सिरोही कोतवाली थाना शेत्र में नटराज वोटल के पास जोप नाले में कोलहाडी से वारकर महिला की हत्या करनी के मामली में पुलिस ने 48 घंटे में खुलासा किया है पुलिस ने मामले में दो आरोपियों को गरफतार किया है पुलिस दोनों आरोपियों से पूछ साच कर रही है सिरोही एसपी जेश्ठा मैत्रिये ने बताया कि साथ फवरी की दो पहर करीब तीन बजे जोप नाले में लकडी बिनने के लिए गई रंकरिया गली नंबर साथ की निवासी हिना पतनी भावर लाल भील की दो यूबकों ने कुलहाडी से वर कर हत्या कर दी थी और घटना से फरार हो गए थे इस मामले में एसपी के नरदेश पर गठित की गई टीम ने हत्या के दोनों आरोपियों को 48 गंटे में गरफतार कर लिया केतराम पत्र रामाराम भील निवासी टंकरिया गली नंबर साथ ने कोतवाली थाने में दी रिपोर्ट में बताया था कि उसकी बेटी हिना और दो हिती पायल दोनों टंकरिया से लकडी बीनने के लिए नटराज होटल के पहले जोपनाले पर गई हुई थी वहाँ पर दो युबकों ने उनकी बेटी हिना के सिर में कोलहाडी मार कर हत्या कर दी ताब उनकी दो हिती पायल सड़क पर आई और उसने लोगों को बताया इसकी सुचना मिलने पर वह स्वयम घटना इसतल पर पहुँचे पुलिस ने पेता की रिपोर्ट पर बेटी की हत पर दरज कर जाश्च चुरू की है इस मामले में पुलिस ने हत्या के आरोपी दिसावर थाना जुनागर जिला जुनागर गुजरात हाल केतला जी मंदिर के पास माली समाज रोड निवासी मेहुल कुमार उम्रेकिस वर्स पोत्र भीमाराम और उसके साथी सुरेश कुमार इस वर्स पोत्र करम बागरी को गिरफतार किया गया है इस मामले में एसपी की ओर से गठित की गई टीम में पोत्वाली थाना दिकारी हंस राम सीरवी हैड कॉंस्टेबल लगपत सिंग और सचेंदर रतनू कॉंस्टेबल महावीर सिंग दिलेप सिंग कुंभाराम हरीश गनपदलाल नेपाल सिंग प्रतवी सिंग और डीसी आरवी के रमेश कुमार और सुनाराम शामिल रहें कैमरामेन तनीशा राजपूत के साथ सिरोही जिला मंडल हैड शंकर सिंग सरकार की रिपोर्ट